2000 साल पुरानी परंपरा और चोल साम्राज्य से चला आ रहा Sengol आज भारत में सबसे ज्यादा चर्चा का विषय बना है। सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है कि आखिरकार भारत के पहले प्रधानमंत्री ने इसको राजदंड के रूप में कब स्वीकार किया, इसकी तमाम कहानियां प्रसारित की जा रही हैं और इस ऐतिहासिक Sengol की कहानी क्या है, आखिरकार राजदंड रखने का विधान कहां से आया, कैसे शुरू हुआ और क्यों उसी मठ का राजदंड भारत सरकार के पहले प्रधानमंत्री को दिया गया, इन सब की कहानी आगे आपको हम बताएंगे और बताएंगे कि कैसे चोल साम्राज्य हो या फिर दुनिया के कई अलग-अलग महानतम साम्राज्यों में से कोई भी साम्राज्य, सबके पास अपना एक राजदंड होता था। आगे सब पर एक एक करके बातचीत करेंगे, सारी कहानी आपको सुनाएंगे। बाकी हमारा नाम मोहित कुमार सिंह है और आप Janta Junction देख रहे हैं।
कान्हा सेल्स लेकर आए हैं fridge, AC, sofa, bed, dining table तथा अन्य सभी प्रकार के लेटेस्ट और ब्रांडेड फर्नीचर और होम अप्लायंसेस होलसेल दाम में। शादी में उपहार देना हो या फिर अपने घर को सुसज्जित करना हो, अभी आए कान्हा सेल्स, जो कि स्थित है रिद्धि सिद्धि कॉम्प्लेक्स, राजेंद्र मोड़, गोपालगंज में, तथा एक और ब्रांच उपलब्ध है रेल पहिया कारखाना के पास, दरोगा राय चौक, दरियापुर, सारण में। अन्य किसी भी जानकारी के लिए नीचे दिए हुए तीनों नंबर पर संपर्क कर सकते हैं।
सबसे पहले जो Sengol है वो कहा जा रहा है कि 2000 साल पुरानी परंपरा है। अब 2000 साल पुरानी परंपरा का मतलब समझिए कि 2000 साल पहले कोई राजा बनता है, वो अपने राज्य का शपथ लेता है, अपने जनता की रक्षा का शपथ लेता है, तब उस वक्त पर जो राजगुरु होते हैं, आपने कई सारी फिल्मों में देखा होगा, जो राजगुरु होते हैं वो राजा को एक छड़ी देते हैं जिसको राजदंड कहते हैं। अब उस राजदंड को एक प्रतीक के रूप में माना जाता है कि राजगुरु के आदेश पर ये राजा शासन कर रहे हैं और राजगुरु का मतलब कि राजगुरु भगवान से उस राजदंड को पवित्र करके पूजा पाठ करके तैयार करते हैं और अब राजा को दिया जाता है। और वहां पर तमिल भाषा में एक भजन भी होता है, जिस भजन के कुछ लाइनों का मतलब है कि हम आदेश देते हैं कि तुम अब न्याय करो। अब जो राजा है, जो राजदंड धारण करता है, वो राजा बनता है और एक परंपरा के अनुसार, एक प्रतीक के अनुसार उसके हाथ में राजदंड होता है और एक प्रकार का प्रतीक होता है कि राजा जो शासन कर रहा है वो शासन भगवान है, आप कहिए कि जो भी उसका आस्था है, राजगुरु है, उनके आदेश पर न्याय के लिए कर रहा है। अब राजदंड की कहानी 2000 साल पुरानी है, हमने आपको बताया। अब इसकी नई कहानी जानिए कि आखिरकार आजादी के बाद इसकी शुरुआत कहां से हुई। कहा गया कि जवाहरलाल नेहरू को भारत का पहला प्रधानमंत्री बनना था। अंग्रेज भारत से जा रहे थे। भारत सरकार को पहला स्वतंत्र भारत में प्रधानमंत्री मिल रहा था और उस वक्त पर माउंटबेटन ने कहा पंडित जवाहरलाल नेहरू से कि आप कोई ऐसा प्रतीक है जिसको आप लेना चाहेंगे सत्ता हस्तांतरण के प्रतीक के तौर पर। और नेहरू को कुछ समझ नहीं आया। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने राजगोपालचारी, सी राजगोपालचारी को बुलाया, उनसे जाकर कहा कि लॉर्ड माउंटबेटन ने ऐसा ऐसा कहा है। सी राजगोपालचारी उस वक्त पर मद्रास के बड़े नेता थे। सी राजगोपालचारी को पता था कि उनके यहाँ की यह परंपरा है कि कोई नया राजा बनता है तो राजगुरु उसको एक राजदंड देते हैं। अब सी राजगोपालचारी अपने कुछ लोगों से उस राजदंड के बारे में पता लगवाते हैं। पता चलता है कि वो जो राजदंड होता है वो राजगुरु राजा को देते हैं और एक प्रकार से वो पवित्र छड़ी होती है। आप कह लीजिए, आपने कई सारी फिल्मों में देखा होगा कि कोई राजा होता है तो उसके हाथ में एक छड़ी होती है, छड़ी के तरह का कोई एक प्रतीक चिन्ह होता है जो हाथ में लेकर के ही वो कुर्सी पर बैठता है और शासन करता है। इसी प्रकार का है ये Sengol जो राजदंड है। सी राजगोपालचारी पता लगवाते हैं तो उनको पता चलता है कि थिरुवदुथुरे नाम का एक अधीनम मठ है। उसी मठ के जो राजगुरु होते हैं वो तमिलनाडु में जो साम्राज्य रूल करता था, जो राजा होता था, उसको राजदंड देते थे। अब सी राजगोपालचारी जो वो मठ है उसके राजगुरु का पता लगवाते हैं तो पता चलता है कि राजगुरु बीमार है। वो राजगुरु से गुजारिश करते हैं कि आप एक राजदंड बनवा दीजिए, भारत के पहले प्रधानमंत्री उसको सत्ता हस्तांतरण के रूप में धारण करेंगे। राजगुरु कहते हैं कि मैं बीमार हूं, लेकिन आग्रह किया जाता है तो राजगुरु अपने मठ से अपने शिष्यों को बोलकर एक सोनार के पास जो सोना वगैरह का काम करता है उससे बोलकर एक राजदंड तैयार करवाते हैं। पांच फीट लंबा वो एक छड़ी होता है, राजदंड जो होता है पांच फीट लंबा होता है, वो चांदी का होता है, ऊपर से सोने का परत चढ़ाया जाता है और सबसे ऊपर नंदी बैल को बिठाया जाता है। अब नंदी बैल प्रतीक होते हैं न्याय के। कहा गया कि राजदंड वहां पर बनाया गया और वहां से जो राजगुरु थे उस राजगुरु ने अपने तीन शिष्यों के साथ दिल्ली में भेजा। चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को राजदंड बनकर दिल्ली पहुंचा।
दिल्ली में लॉर्ड माउंटबेटन को राजदंड दिया गया। लॉर्ड माउंटबेटन जब राजदंड को उन्होंने लिया तो उसके बाद पंडित जवाहरलाल नेहरू को उन्होंने सत्ता हस्तांतरण के रूप में पकड़ाया। अब वहां पर राजदंड की पूजा पाठ की गई। कहा गया कि पंडित जवाहरलाल नेहरू के माथे पर राख लगाई गई, जो पवित्र राख है, जो राजदंड है, उस पर पवित्र जल छिड़का गया और वहां पर जो भजन राजगुरु लिखते हैं उस भजन को गाया गया। और उस भजन का मतलब होता है कि अब हम आदेश देते हैं कि तुम न्याय करो, तुम न्याय, जो तुम सत्ता संभालोगे तो तुम न्याय करोगे। और यह आदेश पाकर राजदंड पंडित नेहरू ने स्वीकार किया। अब यही राजदंड की कहानी कहा जाता है कि उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद सीधे उन्नीस सौ अठहत्तर में कांची मठ में एक शिष्य को उसके गुरु के द्वारा पता चली। अब शिष्य को जब पता चला तो उस वक्त पर तमिलनाडु की मीडिया में थोड़ी बहुत चर्चा हुई और तमिलनाडु की मीडिया ने समय-समय पर इसके बारे में दिखाया, इसके बारे में उन्होंने कहानियां बताई और एक दिन नरेंद्र मोदी को इसके बारे में पता चला। अब भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को इसकी जानकारी मिली तो उन्होंने कहा कि इस पर रिसर्च कीजिए। रिसर्च हुआ तो पता लगा कि पंडित नेहरू को जो राजदंड मिला था उसको इलाहाबाद में जो म्यूजियम है उसके अंदर रखा गया है। और फिर नरेंद्र मोदी ने कहा कि फिर से उस राजदंड को लाया जाएगा और उसको सबके सामने रखा जाएगा। तय हुआ कि लोकसभा के जो स्पीकर होंगे उस स्पीकर के कुर्सी की बगल में जो Sengol है, भारत का आप, भारत का राजदंड, उसको वहां पर स्थापित किया जाएगा। और इस प्रकार से राजदंड फिर से हम सबके सामने आया। हालांकि इसको लेकर अलग-अलग राय भी है। एक पक्ष कहता है कि पंडित नेहरू ने ऐसा कोई राजदंड स्वीकार नहीं किया, लेकिन एक बड़ा रिसर्च करने वाले लोगों का धड़ा है जो कहता है कि विशेष विमान से सरकार ने तीन लोगों को राजदंड लेकर दिल्ली बुलाया था और पंडित नेहरू ने बारह बजने के पंद्रह मिनट पहले उस राजदंड को स्वीकार किया। बाकी अब जो तमाम जानकारी, जो तमाम कहानियां चल रही हैं, वो सब कुछ हमने आप तक पहुंचाई है। आपकी इस पर क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। तमाम खबरों के लिए आप Janta Junction के साथ बने रहिएगा। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।